मैं आपको चुनोती देके बोलता हूँ कि आप भारती जनता पार्टी के कोई कैबिनेट मंत्री से भी पूछेंगे तो आप पूछेएगा उनसे ये सवाल कि नड़ा जी का एक्स्टेंशन हुआ क्या आपको पता था इवर नड़ा जी को भी नहीं पता था आपने समविधान को कुछला है आपने देश को तीन चीजे दी ये पिछले आठ सालों में भैंकर वेरोजगारी भैंकर आर्थिक असमानता और भैंकर नफरत घ्रणा और द्वेश का वाता वाधा आज 6 करोड कॉंग्रेस परिवार के सदस्यों के लिए गर्व का दिन है क्योंकि दुनिया में ऐसी कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जो अपने मुख्या का चुनाव सीधे चुनाव के तहित यहां देश में पहलेवे 9000 से ज़्यादा PCC डेलीगेट अपने प्रेसिडेंट का चुनाव करते हैं इसलिए जब हम लोकतंत्र और समीधान की बात करते हैं तो हम लोकतंत्र और समीधान कैसे लागू किया जाता उसकी एक मिसाल भी प्रस्तुत करते हैं हमारे लिए कॉंग्रेस के 6 करोड मेंबर्स के लिए ये गर्व का शण है कि आंत्रिक लोकतंत्र किस तरह से एक पॉलिटिकल पार्टी में है उसकी मिसाल हम सबने प्रस्तुत देखिए 9000 से ज़्यादा लोगों का वो अपमान कर रहे हैं मैं बीजेपी को चुनावती देता हूं कि दो प्रश्नों का उत्तर में उनको भी 40-50 साल होगे पार्टी बने कब उनके यहां अध्यक्ष का चुनाव हुआ है कौन से साल में क्या राजनास सिंग आडवानी वाचपई गडगरी जना कृष्णमूर्ती कुशा भाव ठाकरे अ उनके यहां दो ही सिस्टम है पहले नागपूर से आ जाता था अध्यक्ष अब नागपूर मोदी जी के सामने घुठ ने टेक चुका है तो अब मोदी और शाह एक कमरे में जाते हैं और नए अध्यक्ष का एलान उस कमरे से कर देते हैं मैं आपको चुनावती देके बोलता इसलिए वो ऐसी बाते ना करें उनके इन बातों क्या कोई महत्व नहीं है हमारे यहां 9000 से ज्यादा लोगों ने डाइरेक्ट मद्दान करें यह अपने अध्यक्ष का अध्यक्षपत के व्यक्ति को चुना है ऐसे व्यक्ति को चुना जिसका 55 साल का आइडियोलोजिकल कमि पमेंट है जो 50 साल तक लगातार इसल्गों द्वारा चुनके विधान-वीर नोकसभा तक पहुझा हो जो मिल मजदूर का बेटे से लेकि ब्लोग कॉंँरेत के अध्यक्षपत से लेकिबिस्टिक कॉंँए क कउंफां से लेकि परधेश कॉंइस के अध्यक्षपत से लेकि कि CWC के Member के पत से लेकर आज वो व्यक्ति जो एक मिलमजदूर का बेटा था है वो आज Congress का ध्यक्ष बना हम सब लोगों को इस बात का बहुत ब्रॉट बीजेपी से हम पूछना चाते हैं कि पहले भी सोनिया गांदी जी चुन के आई थी, उनको ग्यान नहीं है, मैं उनके बारे में टिफनी नहीं करना चाता है, उनको ग्यान नहीं है, उनको पता ही नहीं देश दुनिया में क्या हो रहा है, वो तो बोल देते हैं, पहले भी सोन प्रेक्ट वोटिंग से चुन रहे हैं मैं चुनोती जे रहा हूँ पचास साल में आपके यह वोटिंग कब होई बस बता दो मुझे बाकि मैं आपके सारे आरूप सही मालों कब किस साल कौन सा अध्यक्ष उनके यहां चुनाव के द्वारा बना या तो नाकपूर से बना या मोदी शाह एक कमरे में जाके अपना कोई आदमी को अध्यक्ष बना देते हैं और ऐसे व्यक्षि को अध्यक्ष बनाते हैं मुझे अच्छा नहीं लगता जेपी नडडा जी एक बुजुर्ग व्यक्षि मैंने एक वीडियो देखा कि जब वो अध्यक्ष बने और वो मोद जब जब खड़गे साब चुनाव जीते तो सोन्या गांदी जी उनके घर जाकर उनको बढ़ाई देता हैं मारे यह परमपरा है कि राहूल गांदी जी से जब पूछा गया कि आप क्या करेंगे तो उन्होंने का कॉंग्रेस प्रसिडेंट इस सुप्रीम शी विल अश्मादी सफ्ति यह इने कौने करेंगे इस लिए एक रोख लें। और भैंकर नफरत घ्रणा और द्वेश का वाता हुए तो मोजी जी को दिखा जो और मोजी जी मिलना चाहते हैं तो मुझे बता है मैं अपॉइंट्मेंट भी फिक्स करता हूँ करगे साब से मिले और सीखे किस तरह लोक तंतर की स्थापना की जाती है सीखें हमारी Central Election Authority यही दफतर है आपके बिल्कुल सामने यहां पे किस तरह निश्पक्षता से चुना हुए किस तरह से मतलब Election Commission का भी डंडा इतना नहीं होता है जितना हमारा Chief Election Authority का Guidelines Code of Conduct है इसको कहते हैं आंत्रिक लोकतंत्र और यहां पे खड़ेवे प्रतेक व्यक्ति को इस लोकतंत्र पर गर्व हमाचल में जिस तरह का वातावरण है जिस तरह से ब्रश्टाचार की भेट हमाचल चड़ा है जिस तरह से वादा खिलाफी हमाचल के लोगों से की गई है आपने बाई-इलक्षन के वी रिजल्ट आपको याद होंगे मुरको याद नहीं है ऐसा क हमाचल का नतीजा तो बाई-इलक्षन में साफ हो गया था आगे जो नतीजे हैं वो और भी आगे नवंबर में साफ हो जाएंगे एले उठा लेना चीए था नहीं उठा लेना चीए था पर मैं यह कह रहा हूं कि सही समय पर सही कदम हमने उठा कन्या कुमारी से कश्मीर तक जिस तरह से राहूल गांदीजी भारत को जोडने का काम कर रहे हैं और मैं आप सब लोग सब जानकार लोग हैं आप सब लोगों को सब जानकारिया हैं मैं आप से पूछता हूं ऐसा कोई ऐसा पॉलेटिकल पार्टी का नेता है जो 3570 किलोमेटर सर्दी गर्मी बरसाथ यात्रा भी पूर्ण कर ली और आप यात्रा में काफीला देखो एट टाइम लाख लोग से ज़्यादा रहते यात्रा में और यह भारती जनता पार्टी की तरह भाड़े पर लाए गए लोग नहीं यह स्वयम अपने विवेक से क्योंकि देश में जिस तरह से वातावरण ह का घ्रणा का द्वेश का बेरोजगारी का मेंगाई का आर्थी का समानता का गिरतेवे रुप्य का उस वातावरण से युवा मैलाय व्यापारी मध्यमाय वर्गे परिवार किसान मजदूर सब परेशान हो चुके हैं वो आज जिस तरह से भारत जोड़ू यात्रा का भाग बन रहें मैं आपको पूर्ण जिम्मेवारी से कहता हूं कि 2024 में भारती जन्ता पार्टी का घर बैठना निश्चित देखिए हिंदी में एक कहावत है कि जब आपको कोई चीज समझ में नहीं आती है तो आप इस तरह की बाते करते हैं निर्मला सिता रमन जी को हर चीज का ग्यान है सिवाई अर्थ शास्त्र के अर्थ शास्त्र का इकोनोमिक्स का यह नहीं पता हो बाकि उनको सब ग्यान है अर्थ शास्त्र का ग्यान है इसका नतीजा यह हुआ कि वो इस तरह के कुतर की बयान देती है कभी बोलती है गाडियां इसलिए नहीं भिकरी क्योंकि लो उन्होंने कि रूपिया नहीं गिर रहा है डॉलर बढ़ रहा है मैं उनको एक जानकारी देना चाहता हूं कि दुनिया की जो emerging market economies का जो cluster है जिनने सारी emerging economies का जो basket है वो 8 परस जो वो 6 परसेंट की गिरा सारी emerging economy और हमारा रूपिया उसी दौरान 58 है जिर्मलास इतर मण जी इसका जवाब दीजится क्यों आप अपनी इस तरह की कूतर की बयानों से देश का सर विदेशी धरती पर जुकाती क्यों आप इस तरह की जो यह सारे बयान आपकी अक्षमता को जताते हैं आपको आपकी नासमझी को जताते हैं मैं आगरे करूँगा कि विदेशी धर्ती पर जाके इस तरह की कुतर की बयान ना दे इससे देश का सर नीचे चुकता है